नमस्कार विध्यार्थी मित्रों आज हम कच्छा आठ विशे सामाजिक विज्ञान में प्रथम सस्त्र प्रकरण नंबर एक भारत में यूरोपीय प्रजा का आगमन प्रकरण की चर्चा करेंगे तबच्चो पिछली कख्षाओं में हम पढ़ चुके हैं कि वर्षों पहले हमारा देश संसार में अग्रिम पंग्दी पर था संसार में हमारे देश का महत्वपूर्ण इस्थान था देश विदेश के लोग हमारी संस्कृती और सम्रिद्धी से प्रभावित हो रहे थे वर्षों पहले हमारा देश के साथ अग्रिम पंग्दी पर था और संसार में महत्वपूर्ण स्थान रखता था और यहां की जो संस्कृती थी उससे विश्वे के लोग प्रभावित हुई रहे थे इसके कारण लोग यहां व्यापार करने के लिए और धन कमाने के लिए आते थे जबकि इसके पहले भी स्थल मार्ग से यहां विदेशी व्यापारी व्यापार करते थे और वो व्यापार कहां से करते थे तो बच्चों भारत के वायव्य सीमा से करते थे वायवी स्रीमा अर्थाल पस्रीम और उत्तर के बीच की जो दिशा होती है उसे वायवी दिशा कहते हैं तो उस जगा से वो स्थलमार्ग से व्यापार करते थे स्थलमार्ग से अरब देश के व्यापारी वर्षों से व्यापार करते थे परन्तु परिश्थिती में परिवर्तन आ जाने के कारण स्थल मार्ग द्वारा होने वाला व्यापर रुख गया जिसके कारण यूरोपियन देशों में भारत की चीज वस्तुए जैसे की रेश्यम, सूती कपड़ा, मलमल, मिर्च मसाला, तेज पत्ता आधी की मांग बढ़ गई और इस परिश्थिती का लाग लेने के लिए यूरोप के अधिकांच देशों ने भारत पहुचने के लिए जल मार्ग को खोजने की योजना बनाना आरम कर दिया तो बच्चों हमें इस बात का ख्याल आता है कि जो भारत में चीज वस्तुए उत्पन होती थी जैसे की रेश्यम, सूती कपड़ा, मलमल, मिर्च मसाला, तेज पत्ता ये सब की मांग अधिक होती थी कहां तो विदेशों में और किसी कारण बस सल मार्ग से होने वाला व्यापार रुख जाने के कारण ये सबी वस्तुओं की मांग जो है वो यूरोप में और विदेशों में बढ़ गई और जिसके लिए यूरोपियन प्रजा को जो है वो नए जल मार्ग खोजने की आवशक क्या पढ़ गई बच्चो आप नक्से में देख सकते हो कि किस तरह से उन्होंने नए जल मार्ग की खोज की और इस नक्से में आपको मैं आपको बताती हूँ जैसे कि पहले हम पढ़ चुके हैं कि सल मार्ग से व्यापार होता था तो स्थल मार्ग से व्यापार बच्चो कहां से होता था तो आप लोग नक्से में देख सकते हो भारत, फिर इरान, फिर बगदार, तुरकिस्तान, इस्तम्बुल यहां से जो है यह जो रास्ता है यह स्थलिय मार्ग का व्यापार का रास्ता था और यह जो आप टूटक टूटक रेखा देख रहे हैं न बच्चो तो यह जो है जो नए जल मार्ग की खोज की उसका उसका नक्षा यहां पर बताया गया है जिसकी हम चर्चा आगे करेंगे समय बीतने के साथ ही यूरोप के अने देशों के सासी नाविकों ने भारत आने वाले जलमार को खोजने की सुरुआत की जलमार को खोजने की सुरुआत क्यों हुई क्योंकि भारत की जो वस्तुएं हैं उनकी मांग बढ़ गई थी विदेशों में और यूरोप में जिसके करण उन्हें जलमार को खोजने की आवस्चत्या पड़ी तो पहले कौन आया तो क्रिश्टोफर कोलंबस भारत आने वाले जलमार को खोजने का वीड़ा उठाने वाले अनेक साहसी को में से एक इटली के रहने वाले प्रसित कोलंबस थे उनका मानना था कि पूर्व में जाने के लिए पस्चिम दिशा से भी जाया जा सकता है एसा क्यों विचार किया होगा तो इस पर विचार करें तो कोलंबस इस विशन 1442 में बच्चो तुमारी किताब में 1942 दिया गया है जो की गलत है उसकी जगापर आपको क्या करना है चौदा-सो-बयालिस में भारक आने के लिए निकला परन्तु वा आकस्मिक क्रूप से अमेरिका जा पहुचा वह जब तक जीवी था तब तक सौयम को हिंदुस्तान को खोजने वाला मानता रहा जबकी उसने किसकी खोज कर डाले थी तो अमेरिका की खोज कर डाले थी क्यों क्यों कि वो क्या मानता था कि पुर्व में जाने के लिए पस्शिम से भी जाया जा सकता है आज भी अमेरिका के मूल निवासियों को रेड इंडियन और उसके किनारे के टाप्पू को वेस्ट इंडीज कहा जाता है तो अमेरिका की खोज किसने की थी? तो क्रिश्टोफर कोलंबस ने की थी उसके बाद दूसरे जो साहसिक नाविक आये उनका नाम क्या था? तो वासको दगामा जिनोंने भारत की खोज की थी भारत आने वाले जलमार को खोजने में सफलता प्राप्त करने वाला पूर्तगाल देश का निवासी वासको दगामा था तो बच्चो कोलंबस जो था वो कहां से आया था तो इटली से आया था और वासको दगामा ये पूर्तगाल से आया था उसका जहाज अफरिका के दक्षीन केप अफ गुड होप होकर अफरिका के पूर्वी किनारे मलिंदी पहुँचकर हिंद महासागर में आगे चलकर हिंद महासागर से गुजरता हुआ मुहम्मद इबन मजी नामक खलासी की मदस से 22 मई स्त्री सन 1492 को काली कट बंदरगा पहुचा उस समय काली कट के राजा जामोरिन थे जामोरिन राजा ने पूर्तगालियों को व्यापार करने की छूड दी थी तो बच्चो कैसे कैसे आये वासको दगामा तो उनका जहार दक्षिर अफरिका के के और गुट हॉप्स होकर अफरिका के पूर्वी किनारे मलिंदी पहुँचकर हिंद महासागर में आगे चलकर हिंद महासागर से गुजरता हुआ कौन से खालसे की मदद ली थी तो मुहमद इबन मजी खालसे की मदद से 22 मई 1498 में काली कट बंदरगा पहुचा और उस समय वहां के राजा का क्या नाम था तो जामोरीन थे जिनकी मदद से पूर्टगालियों ने व्यापार करने की छूट प्रदान की या ले ली किस से ली तो जामोरीन के समयकाल में इस वीशन पंदरा सो दो में पूर्टगालियों ने व्यापार करने के लिए काली कट में कोठी की स्थापना की तो कोठी की स्थापना पूर्टगालियों ने कब की तो पंदरा सो दो में उसके चार तरव किला बनाकर अल्वुकर्ग नामक एक से सेनपति को इसका रक्षक नियुक्त किया मतलब क्या कि यहां पर उन्हों सेनपति की नियुक्टी की रक्षन करने के लिए तो अलभू कर्क नामक सेनपति को वहां नियुक्त किया गया अलगु करक उत्तर दिशा में आगे बढ़कर इस्वीशन 1516 में गोवा चीत लिया सो वर्सों में पुर्थ गालियों ने मेंगलोर, कोचिन, लंका, दीव, गोवा और मुंबई के टापू पर अपना नियंत्रन इस्थापित कर लिया तो बच्चो 1502 में जो है उन्होंने किसने पुर्थ गालियों ने व्यापार कन्नायिस सुरू किया था और अपनी प्रतम कोठी बनाई थी और 1506 में जो सेनापती नियुक्त किया था पुर्थ गालियों ने अलगु करक ने उसने क्या चीता गोवा और सो वर्सों में मेंगलोर, कोचिन, लंका, दीव, गोवा और मुंबई के टापू पर अपना नियंत्र निस्थाफित कर दिया तो बच्चो ये जो जगा है तो ये भारत के किस टट पर इस्तित है तो पस्चिमी टट पर किस टट पर पस्चिमी टट पर और ये लोग देखो जितने भी इन्होंने स्थान लिये हैं जैसे कि कोचिन, लंका, दीव, गोवा और मुंबई के टापू ये सब कैसे हैं तो समुदरी किनारे के स्थान है और वहाँ पर अपना नियंतरण स्थापित का लिया अब पूर्तगाली साशन का अंद, उनका अंद कैसे हुआ पूर्तगाली जो है वो 15 सदी के आसपास आए हुए थे और 17 सताब्दी की सुरुवात में पूर्तगालियों का व्यापार बंगाल की तरह बढ़ने लगा इस समय मुगलवास सा जहां दिल्ली की गद्दी पर था बंगाल में उसके अधिकारियों ने पूर्तगालियों के दूर व्यवहारों की सिकायत सा जहां से की परिडाम सरुप सा जहां के आदेश से पूर्तगालियों की हुगली की कोठी को तोड़ दिया गया और उनके जहा जो कि जब पुर्तगाली थे वो पस्मी घाट पर अपना साशन अपना व्यापार तो उन्होंने बढ़ाया ही था साथ साथ वो जब बंगाल की और बढ़े मतलब पुर्व किनारे जाने लगे तो वहां का जो राजा था सा जहां उसने क्या किया उसने क्या किया तो जो हुगली नदी के किनारे जो कोठी बनाई थी पुर्तगालियों की उसको तड़वा दिया और उनके जहाजी बेडों को चला दिया और इस तरह पुर्तगाली साशन का अंतो गया और उनका जो साशन है वो कहां तक सीमित रह गया दिव, दमन और कोबा त अब उसके बाद बच्चों कौन सी प्रजा आई तो ड़च प्रजा पुर्तगालियों के आगमन के सव वर्स तक लगभग सोलवी सताबदी के अंत में हॉलेंड वर्तमान में नेदरलेंड के निवासी ड़च लोग व्यापार करने के लिए आए और सर्वर प्रतम पूलीकट और मद्रास वर्तमान चिन्नाई में इन्होंने कोठिया स्थाफित की इस्वी सन 1663 में आगरा में भी इन्होंने कोठी स्थाफित की उसी समय अंग्रेज भी भारत आए थे मतलब की जब डश प्रजा आई थी बच्चों भारत तब उसी समय अं ने डश प्रजा की भारत में अंग्रेजों की नजर इस्विशन सोला सो में इंग्लेंड की इरानी एलिजावेद के समय में ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई तो बच्चो कभी काल प्रस्ण पुछा जाता है और मोश रायम भी कोश्चन है क्या कि इस्ट भारत के साथ धन कमाने के साथ व्यापार करना इनकी इच्छा थी इस्विशन सोला सो आठ में पहला अंग्रेजी जहाजी बेडा भारत के सूरत बंदरगा पर पहुचा भारत की धरती पर पैर रखने वाले प्रत्थम अंग्रेज होकिन्स इस जहाज जहाजी बेडा के कप वह जहांगीर से मिला परंतु अनुमती परत नहीं हुई मतलब कि 1608 में जो पहला जहाजी बेड़ा अंग्रेज का आया था उसके प्रत्थम अंग्रेज कौन थे हौकिन्स और जहाजी बेड़ा के कपतान थे और उस समय किसका राज था तो जहांगीर का था और जहांगीर ने उन्हें क्या किया था व्यापार देने की अनुमती प्रदान नहीं की थी उसके बाद कौन आया उसके बाद आने वाले सर टॉमस रो ने जहांगीर से मिलकर सुरत में व्यापार करने की अनुमती प्राप्त कर ली तो बच्चों सबसे पहले कौन सा अंग्रेज आया था तो होकिन्स आया था लेकिन व्यापार करने के लिए अनुमत्ति किसने प्राप्त की थी तो टॉमस रो ने प्राप्त की थी और कहां पर पहली मील इस्थापित की थी तो सुथ में ठीके उसके बाद दिल्ली की गद्धी पर सा जहां बैठा सा जहां ने अंग्रेजों को बंगाल में व्यापार करने की अनुमती प्रदान की मतलब कि जहांगीर के समय में अंग्रेजों को व्यापार करने की अनुमती प्रदान नहीं हुई थी और फिर जब जहांगीर के बाद सा जहां गद्धी पर बैठा तो उसने बंगाल में अंग्रेजों को व्यापार करने की अनुमती प्रद्दान की उसके बाद कोन आये तो फ्रांसिसी यो ने फ्रेंच इस्ट इंडिया कमपनी इस्विशन 1664 में इस्थापित की फ्रांसिसी यो ने सूरत मसली पटनम और पंडिचरी में कोठियों की स्थापना की फ्रेंचों की कमपनी का बड़ा अधिकारी कौन था तो डुपले था जिसे भारत में यूरोपिय सासन के विस्तार करने की इच्छा हुई इस तरह से यूरोपिय प्रचा में भारत और फ्रांसिसी दो सक्तिशाली कमपनिया एक दूसरे की इस्परधा किया करती थी उनमें बहुत संगर सो लड़ाया हुई और जिससे अंत में अंग्रेज सफल हुए परन्तू फ्रांसिस्यों के पास अंत में पॉंडीचरी माहे चंदरनगर आधिक केंदर बच्चे रहे मतलब फ्रांसिस्यों की हार हुई किसके सामने? अंग्रेजों के सामने और वो सीमित हो गये तो कहां तक सीमित हुए तो पॉंडीचरी माहे और चंदरनगर तक ही सीमित रह गये ठीक है उसके बाद है बंगाल में अंग्रेजों का व्यापार जैसे कि हम आगे मैंने आपको बताया था कि सा जहां के समय में उन्हों अंग्रेजों ने बंगल में व्यापार करने की अनुमती प्राप्त कर ली थी और उसके बाद इस्वी सन 1665 में हुगली नदी के किनारे अंग्रेजों ने सरप्रत्थम व्यापार करने की सुरुआत की अपनी कोठिया इस्थापित की और आसपास किले बनवाए का मतलब जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया है क्या कि जहां पर कोठी बनवाए हुए थे उसके चारो और उचे उचे दिवाले जिससे कोई भी दूसरी प्रजा या विदेशी प्रजा वहाँ पर आक्रमण ना कर सके अपनी रक्षा के लिए सैनिक रखे और मुगल वास्ता औरंग जेब के पास से वार्षिक खिराज रखम के बदले में कर चुकाए बिना व्याप करने की अनुमति प्राप्त कर ली मतलग कि उस समय कैसा नियम था तो तुम्हें व्यापार करने के लिए कर चुकाना पड़ता था लेकिन औरंग जेब जब मुगल वास्ता बना तो उसके पास से वार्षिक खिराज रखम के बदले कर्च चुकाए बिना व्यापार करने की अनुमति प्राप्त कर ली किसने अंग्रेजों ने बच्चों यह नक्से में आप देख सकते हो कि किस तरह ब्रिटिश शासन वह धीरे धीरे फैलता गया पूरे भारत में जैसे की 1797 के नक्से में आप देखोगे तो ब्रिटिश शासन कहां कहां था तो देखो मैसूर दिखाई दे रहा है है रहा है और 1857 में और भी बढ़ गया है वह आप देख सकते हो अब कमपनी अधिक से अधिक धन कमाने की इस परधा में लग चुकी थी अब जो कमपनी थी कौन सी इस इंडिया कमपनी वो व्यापार करने की जगाय अधिक से अधिक धन कमाने की इस परधा में लग गई बंगाल में कर्मुक्त व्यापार करने की घोश्रा में केवल कमपनी को ही कर्मुक्त नहीं व्यापार की छूड़ थी परन्तु कमपनी के अधिकारी व्यक्तिकत व्यापार में भी कर नहीं देते थे जिससे बंगाल को होने वाली कर की आय कम हो गई जिसका बंगाल के नवाब मुर्शिर अली खान ने विरोध किया था यह विवाद दिन प्रति दिन बढ़ता गया अंत में उसके परिडाम सुरूप 1757 में प्लासी का युद हुआ इस विशन 1756 में सिराजुद दोला बंगाल का नवाब बना था जिसकी अंग्रेजों पर धार थी जिससे अंग्रेज उसे पसंद नहीं करते थे सिराज उद्दोला बंगाल का नवाब ना रहे उसके लिए अंग्रेजों ने सडियंत्र किया और सिराज उद्दोला के विर्योद्यों को मदद करना सुरू किया सिराजुद दोला ने कमपनी को आदेश दिया कि कमपनी राज्ज की किसी भी स्थिती में हस्ताचेप करना बंद कर दे और अंग्रेज अपनी कोठियों की खिले बंदी करना बंद करे और नियमें कर भरे सर्तों का पालन करते हुए व्यापार करें ये किसने कहा था तो सिराजुद दोला में इस विशे पर दोनों पक्ष समाधान करने के लिए तयार नहीं थे कौन से दो पक्ष तो सिराजुद दोला ने जो सर्त रखी थी वो और कौन इसका पालन नहीं करना चाहता था तो अंग्रेज जिससे नवाब ने 30,000 सेनिकों के साथ लेकर अंग्रेजों की कोठी पर हमला बोल दिया मतलग आकरमर कर दिया नवाब की सेना ने अंग्रेजों को बंदी बना लिया और उसके जहाजों को घेर लिया अंग्रेजी सेना ने रोवर्ड क्लाइब के नेतुत में जवाबी हमला किया रोवर्ड क्लाइब ने सिराजुद्दोला के एक सेना पती कोन मीड जाफर को नवाब बनाने की लालस दे कर उसकी मदद की मांग की और उसे मना लिया किसने मनाया था रोवर्ड क्लाइब ने प्लासी के युद में क्लाइब ने सिराद दोला को पराजित करके उसे धोके से मार डाला भारत में कमपनी की यह पहली लड़ाई थी जिससे भारत में अंग्रेजी सासन की सुरुवात होनी थी और इसलिए यह लड़ाई भारत के इतिहास में एक महत्पूर घटना मानी जाती है इस घटना से भारत का इतिहास बदलता है अब पलासी, पलासी का यो धुए बच्चो तो तुमको मैं बताने जाते हैं पलासी है क्या तो प्लासी जो है प्लासी ये एक प्रकार का पेड़ है ये वास्तों में क्या होता है मूल इसका नाम क्या है प्लासी वहां के प्लास के व्रिक्ष पर से इस सान का नाम प्लासी पड़ा मतलब कि प्लासी का जो युद्ध हुआ था वो जहां पर जिस जगा खेला गया था जिस जगा हुआ था उस जगा पर ये जो प्लाश है प्लाश के व्रिक्ष अधिक थे और उस जगा पर प्लाशी का युद्ध हुआ था इसके लिए इन व्रिक्षों के नाम पर प्लाशी का युद्ध ऐसा नाम पड़ा प्लाश का फुल कैसा होता है तो लाल रंग का होता है उसका गुलाल या होली के रंगों में उपियोग होता है अब बच्छों प्लासी के युद्ध के बाद दूसी लड़ाई क्या कौनसी हुई? तो बक्सर की लड़ाई प्लासी के युद्ध के बाद मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना करके कम्पनी ने अपनी इच्छा पूर की, कम्पनी को ऐसे व्यक्ति की जरूरत थी, जो उसके इशारे पर काम करें, परन्तु कई बातों में मीर जाफन ने कम्पनी का विरोध किया, जिससे कम्पनी ने उसे नवाब पस से हटा कर, मीर कासिम को नवाब बना दिया, नवाब बनने के बाद मीर कासिम कंपनी को परिशान करने लगा ऐसा मालूम होने पर इस विशन 1764 बक्सर की लड़ाई द्वारा उसे पराजित कर मीर जाफर को दूसरी बार बंगाल का नवाब बना दिया गया इस विशन 1765 में मीर जाफर की मृत्ती हो गई और उसके बाद कलाइब स्वयम बंगाल का नवाब बन गया और इस तरह अंग्रेजो ने जो हे वो राजनिती राजनिती जो हे वो घड़ी हुई थी इस तरह बंगाल से शुरू हुआ अंग्रेजी सासन पूरे भारत में किस तरह गुलामी की जंजीर में जकर लिया और इस इंडिया कमपनी एक व्यापारी कमपनी से आगे पढ़कर पूरे उप महादीब की सक्ति साली सत्ता बन गई इस विशे में कुछ बहुत कुछ बाते हम आगे के प्रकरण में सीखे गे तो बच्चो यहाँ पर ये पाठ पूरा होता है इसके स्वाद्धे की जो चर्चा में करूंगी इसके बात के पाठ में करूंगी ओके धन्यवाद